चलो तो आज अपन करने वाले हैं रिवाइज कौन सा chapter, force and laws of motion, class 9 का एनसीईआरटी बेस्ड अपन इसको करने वाले हैं। मैं आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को बता दूं कि ये वीडियो उनके लिए नहीं है जो पहली बार force and laws of motion पढ़ने वाले हैं। ये वीडियो है उनके लिए जो पढ़ चुके हैं, जो रिवीजन चाहते हैं प्रॉपर तरीके से, उनके लिए ये है। तो ये प्रॉपर नोट्स तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, आपको मेरा नंबर व्हाट्सएप कर सकते हैं, मुझे व्हाट्सएप नंबर आपको मेरा डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। और अगर आप Surajpur में रहते हैं तो आप Edu Mansion coaching institute आकर के फ्री ऑफ कॉस्ट इस बुक को यहाँ से ले सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट। चलो तो अपन आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, क्या स्टार्ट करते हैं। व्हाट इज फोर्स? फोर्स क्या है ये आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो। अरे सिक्स सेवन एट, जब से सिक्स से साइंस चालू हुई है तब से फोर्स क्या है ये पढ़ रहे हो, है ना। पुश और pull on an object is called force. तो भैया अभी डेफिनेशन अलग थोड़ी हो जाएगी, अभी तो डेफिनेशन वही रहेगी। पुश और pull on an object is called force. Yes और no?
Yes.
What is force?
Push and pull on an object is called
Is called force. ठीक है, अब फोर्स जो है वो वेक्टर क्वांटिटी है। कैसी है?
vector.
कैसी क्वांटिटी है?
Vector.
तो उसके पास दोनों हैं, मैग्नीट्यूड भी और डायरेक्शन भी, है ना। मैग्नीट्यूड भी है और डायरेक्शन भी, दोनों चीजें हैं। और इसकी ऐसा यूनिट क्या है? न्यूटन। ऐसा यूनिट क्या है? न्यूटन। अच्छा, किसी को मालूम है न्यूटन किसको नाम दिया, कौन से यूनिट को नाम दिया newton? KG metre per second square. Actual में जैसे वेलोसिटी का यूनिट क्या है? मीटर पर सेकेंड, उसको मीटर पर सेकेंड ही बोलते हैं, कोई नया नाम नहीं दिए। वैसे एक्सेलरेशन होता है KG metre per second square, लेकिन इसको अपन ने नया नाम दे दिया। क्या नाम दे दिया? न्यूटन। अपन बोले इतना बार बार बोलेंगे अच्छा थोड़ी लगेगा, और न्यूटन वर्ड तो मतलब फोर्स का यूनिट तो बहुत ज्यादा काम आना है, है कि नहीं? तो बोले बार बार बोलेंगे KG metre per second square, KG metre per second square, तो उससे अच्छा बोले कि भैया इसको नाम दे दो, उसको क्या नाम दे दो? न्यूटन। तो इसलिए अपन KG metre per second square को क्या बोलते हैं? न्यूटन। ठीक है, और ये कहां से आया अब आपको भी पता चल जाएगा, F equal to M A पढ़े थे ना, वहां से। चलो अब it is a vector quantity, तो इसके पास दोनों हैं, डायरेक्शन भी और मैग्नीट्यूड भी। ठीक है, चलो अब force can not be seen, it can only be judged only by its effects, है ना, which are, मतलब आप फोर्स को कभी देख सकते हो क्या? सिर्फ महसूस कर सकते हो, यस और नो, है ना, और उसके इफेक्ट्स देख सकते हो कि क्या हुआ। तो वही उसके क्या क्या इफेक्ट्स हैं, वो क्या क्या कर सकता है force. It can move a rest object, कोई अगर ऑब्जेक्ट रुका हुआ है तो उसको चला सकता है, कोई चल रहा है तो उसको रोक सकता है, ठीक है, डायरेक्शन चेंज कर सकता है, कोई ऑब्जेक्ट चल रहा है तो उसकी डायरेक्शन चेंज कर सकता है, स्पीड बढ़ा सकता है, स्पीड घटा सकता है, है कि नहीं। Change the speed of object, can change the shape and size of the object. Spring है, फोर्स लगाओगे तो उसका शेप एंड साइज चेंज हो जाएगा, है ना। आपका आ, क्या बोलते हैं, टूथपेस्ट, आप फोर्स लगाते हो तो उसका शेप एंड साइज चेंज होता है, है ना। तो वही चीज, तो फोर्स क्या क्या कर सकता है, तो ये पांच इफेक्ट्स आपको पता होने चाहिए। कुछ भी नया है क्या इसमें, बचपन से पढ़ते आ रहे हो, है ना, फोर्स और फोर्स के इफेक्ट्स। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड फोर्स। सिंपल, अगर एक से ज्यादा फोर्स लग रहे हैं, अगर
एक से ज्यादा फोर्स लग रहे हैं,
ये दोनों एकदम साइलेंट है। अगर
एक से ज़्यादा फोर्स लग रहे हैं।
और उन सारे फोर्स का इफेक्ट जीरो आ रहा है, क्या आ रहा है? जीरो, तो उसको क्या बोलेंगे?
ज़ीरो।
बैलेंस्ड फोर्स। अदरवाइज क्या बोलेंगे? अनबैलेंस्ड।
बैलेंस फोर्स।
क्या अगर किसी ऑब्जेक्ट में सिर्फ एक ही फोर्स लग रहा है तो क्या वो बैलेंस्ड हो सकता है? अगर किसी ऑब्जेक्ट में सिर्फ एक ही फोर्स लग रहा है तो क्या वो बैलेंस्ड हो सकता है? नहीं, वो बैलेंस्ड नहीं हो सकता।
नहीं।
बात समझ में आई? तो एक से ज्यादा फोर्स होंगे तो ही बैलेंस हो सकता है, है ना। जैसे मान लो अगर मेरे को दो फोर्स लग रहे हैं, एक इधर दस न्यूटन एक इधर दस न्यूटन, तो मैं कहीं नहीं जाऊंगा, नेट फोर्स क्या हो गया? जीरो। तो उसको क्या बोलेंगे? बैलेंस्ड फोर्स। सिंपल। अगर नेट फोर्स जीरो तो उसको क्या बोलेंगे? बैलेंस्ड फोर्स। काहे कॉन्फिडेंस नहीं है भैया बिल्कुल भी? हाँ, गलती ना होगा, कॉन्फिडेंस में क्यों नहीं बोल सकते? ठीक है, बैलेंस्ड और unbalanced force. Balance net resultant अगर सारे फोर्स का क्या है? जीरो, तो बैलेंस, नहीं तो अनबैलेंस। ठीक है। हाँ, एक बात और note down, note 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 note, क्या कि भैया बैलेंस्ड फोर्स जो है ना वो किसी चलते हुए ऑब्जेक्ट को रोक नहीं सकता, रुके हुए ऑब्जेक्ट को चला नहीं सकता, डायरेक्शन चेंज नहीं कर सकता, वो खाली क्या चेंज कर सकता है? शेप एंड साइज। जैसे आप टूथपेस्ट को जब दोनों साइड से दबाते हो तो बैलेंस फोर्स, जितना इधर से फोर्स लग रहा है उतना इधर से। सोचो अगर इधर का फोर्स ज्यादा होता तो ट्यूब उधर चल जाती, उधर का फोर्स ज्यादा होता तो ट्यूब इधर आ जाती, समझ रहे हो? तो उसमें आप नेट फोर्स बराबर लगाते हो दोनों साइड से, तो नेट फोर्स तो जीरो है, मतलब बैलेंस फोर्स, और उस बैलेंस फोर्स के कारण क्या हो जाता है? शेप चेंज। स्प्रिंग को भी खींचते हो, स्प्रिंग को खींचोगे तो शेप चेंज होगा, क्या है? बैलेंस फोर्स, जितना फोर्स इधर लग रहा है उतना ही फोर्स इधर, समझ में आया? तो बैलेंस्ड फोर्स है तो खाली क्या कर सकता है? शेप और साइज को चेंज कर सकता है। फिर इंटरनल और एक्सटर्नल फोर्स, मान लो अगर मैंने दो ऑब्जेक्ट आके टकरा रहे हैं, ये दोनों ऑब्जेक्ट आके टकरा रहे हैं, डुम, तो अगर मैंने इस, सिर्फ इसको अपना सिस्टम माना है, क्या माना है? सिस्टम। सिस्टम मतलब अगर मैं खाली इसके ऊपर इक्वेशंस लगा रहा हूँ, नेट फोर्स और सारी चीजें, समझ में आ रहा है ना? सिस्टम का मतलब समझ में आया? अगर मैंने सिर्फ इसको अपना सिस्टम माना है तो ये जब आके टकराएगा तो ये इसको फोर्स लगाएगा, वो फोर्स क्या हो जाएगा? एक्सटर्नल। क्या हो जाएगा?
एक्सटर्नल।
लेकिन अगर मैंने दोनों को अपना सिस्टम मान लिया तो अब ये जो दोनों एक दूसरे को फोर्स लगाएंगे वो क्या हो जाएगा? इंटरनल।
इंटरनल।
बात समझ में आई? और जब भी अपन आगे जो भी इक्वेशन सॉल्व करेंगे उसमें अपन कौन सा फोर्स लेते हैं? एक्सटर्नल। कौन सा लेते हैं?
एक्सटर्नल।
कौन सा लेते हैं? याद रहेगा।
ठीक है क्या? जैसे अगर ये दोनों ऑब्जेक्ट टकरा रहे हैं, खाली ये आपका सिस्टम है, तो इसने जो इसको फोर्स लगाया वो क्या हो गया? एक्सटर्नल। लेकिन दोनों आपका सिस्टम है तो दोनों का फोर्स क्या हो गया? इंटरनल। और जब भी आप कोई भी चीज इफेक्ट देखोगे, नेट फोर्स निकालोगे, तो सिर्फ कौन सा फोर्स लेना है? एक्सटर्नल। ठीक है क्या? चलो आगे बढ़ो जल्दी से। न्यूटन का फर्स्ट लॉ, जल्दी से आगे बैठो, हल्ला मत करना, एक वर्ड मुंह से नहीं निकालना अभी एकदम। ठीक है, न्यूटन का फर्स्ट लॉ। न्यूटन का फर्स्ट लॉ क्या बोलता है? अगर कोई चीज रुकी है तो रुकी रहेगी, और अगर कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रही है तो चलते रहेगी, जब तक कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लगे, एक्सटर्नल अनबैलेंस्ड फोर्स ना लगे। बात समझ में आई? ठीक है, तो ये a body at rest or in uniform motion will continue to be in rest or uniform motion until and unless any external unbalanced force is applied. और इनर्शिया क्या बोलता है कि भैया एक प्रॉपर्टी है, इनर्शिया क्या है? प्रॉपर्टी। वो क्या बोलती है कि भैया अगर ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है तो रेस्ट पे रहना चाह रहा है, मोशन पे है तो मोशन पे रहना चाह रहा है। दोनों अंतर हैं, न्यूटन का फर्स्ट लॉ और इनर्शिया दोनों अलग हैं। हाँ, उनकी रफ मीनिंग देखोगे तो दोनों सेम बोल रहे हैं, बाकी दोनों अलग है। न्यूटन फर्स्ट लॉ लॉ है और इनर्शिया एक प्रॉपर्टी है। इनर्शिया एक बात समझ में आएगी?
प्रॉपर्टी है।
ठीक है, सब कुछ यहाँ पर लिखा हुआ है। अब inertia of rest, inertia of, अगर कोई रुका है तो रुका रहना चाह रहा है, उसको क्या बोलेंगे? Inertia of rest. सभी के एग्जांपल आप याद रखना। जैसे मग है, मग के ऊपर आप एक कार्डबोर्ड रख के ऊपर एक कॉइन रख दो, कार्डबोर्ड को आप तेजी से मारोगे तो कार्डबोर्ड को तो आपने फोर्स लगाया, वो चला गया, कॉइन को कोई फोर्स लगाने वाला था ही नहीं, वो सीधे सीधे नीचे, है ना। तो ये inertia of rest, coin rest पे था, रेस्ट पे रहना चाह रहा था, कार्डबोर्ड आपका चला गया, कॉइन कहाँ गया? नीचे, कॉइन नहीं फेंकाएगा, है ना। ठीक है, और इनर्शिया ऑफ मोशन, जो चीज मोशन पे है वो मोशन पे रहना चाहेगी, है ना। अगर आप कोई, अगर मान लो बहुत तेज स्पीड से जा रहे हो, अचानक से ब्रेक मारोगे तो आगे की तरफ झुक जाओगे, क्योंकि आपकी बॉडी क्या है? मोशन पे, और वो मोशन पे रहना चाह रही है। ठीक है, द इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन, गाड़ी में अगर आप बैठे हो अचानक से टर्न करो तो आपकी बॉडी अलग साइड में मूव हो जाती है, that is inertia of direction. Inertia of rest में और भी बहुत सारी चीज बोल सकते हो। जो आपका ब्लैंकेट होता है उसमें से धूल निकालने के लिए आप उसको मारते हो तो धूल सारी रेस्ट पे थी, जैसे ही आपने मारा ब्लैंकेट अलग, लेकिन जो धूल थी वो तो रेस्ट पे ही रहना चाह रही थी, तो वो क्या हो गई? अलग। पेड़ हिलाते हो तो फल गिरते हैं, अगेन फल जो है वो रेस्ट पे रहना चाह रहा था इनर्शिया के कारण, जैसे ही आपने पेड़ हिलाया तो डंगाल हिल गई, फल वहीं का वहीं रहना चाहा, अलग हो गया गिर के नीचे। बात समझ में आई? ये सारे आपके एग्जाम्पल हो गए किसके? Inertia of rest. फिर न्यूटन का सेकेंड लॉ, न्यूटन का सेकेंड लॉ क्या बोलता है? मोमेंटम के बारे में बताता है। मोमेंटम क्या होता है? Simply product of mass and velocity, product of mass and velocity, mass into velocity को क्या बोलते हैं? मोमेंटम। तो मास का ऐसा यूनिट केजी, वेलोसिटी का मीटर पर सेकेंड, तो KG metre per second is SI unit of momentum. What is SI unit of momentum?
KG metre
What is SI unit of momentum?
KG metre.
बात समझ में आ गया? और ये मोमेंटम किस रेट से चेंज हो रहा है? Force is directly proportional to rate of change of momentum. Momentum जिस रेट से चेंज हो रहा है उसी को अपन क्या बोलते हैं? फोर्स। बात समझ में आई? तो force is directly proportional to, force is directly proportional to change in momentum by time taken. कितना मोमेंटम चेंज हुआ अपॉन टाइम। प्रोपोर्शनैलिटी साइन को हटाने के लिए जब अपन ने इक्वल टू डाला तो जो कांस्टेंट आया वो कितना आया? वन। क्या कांस्टेंट आया?
वन।
अरे जब भी प्रोपोर्शनैलिटी साइन हटाते हैं तो एक कांस्टेंट आता है ना, यहाँ पर वो कांस्टेंट कितना आया? वन। तो वन लिखने की जरूरत है? वन अगर मल्टीप्लीकेशन में है तो लिखने की जरूरत है नहीं, तो वन लिखने की जरूरत नहीं है।
नाइन।
तो यहाँ से अपने पास ये फॉर्मूला बन गया F equal to change in momentum by time taken. याद रखना, कोई अगर आपसे पूछे न्यूटन सेकेंड लॉ क्या है तो वो ये है, force is directly proportional to change in momentum by time taken. F is equal to M A नहीं है, याद रखोगे पक्का?
हाँ।
चलो अब मोमेंटम क्या है मैंने बता दिया, एम इंटू वी ऐसा यूनिट बता दिया, केजी मीटर पर सेकेंड। और हाँ मोमेंटम भी क्या है आपका? वेक्टर क्वांटिटी। जैसे फोर्स वेक्टर क्वांटिटी है वैसे ही मोमेंटम भी क्या है? वेक्टर क्वांटिटी। ठीक है, तो अभी तक चैप्टर में कुछ नहीं पढ़े, बस पहले पढ़े फोर्स, फोर्स के इफेक्ट्स, फिर न्यूटन का फर्स्ट लॉ और फिर इनर्शिया, है ना? याद हो रहा है पूरा? पढ़ चुके हैं, रिवीजन चल रहा है दिमाग में, हो रहा है, बैठ रहा है सब चीज पक्का। फिर पढ़े न्यूटन का सेकेंड लॉ, वो क्या बोलता है? Force is equal to rate of change of momentum, मतलब change in momentum by time taken. अब यहाँ से अपन डिराइव करेंगे F is equal to M A. अच्छा, ये कुछ एप्लीकेशन है न्यूटन के सेकेंड लॉ के कि समय बढ़ाओगे तो फोर्स कम हो जाएगा। अरे न्यूटन का सेकेंड लॉ क्या बोलता है? F is equal to change in momentum by time taken, ये बोलता है न्यूटन का सेकेंड लॉ। यस और नो? चिल्ला क्यों नहीं रहे हो? यस और नो?
यस।
फोर्स क्या है? Change in momentum by time taken. तो टाइम का इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, अगर टाइम बढ़ाऊँगा तो फोर्स कम होगा, टाइम बढ़ाऊं कम करूँगा तो फोर्स बढ़ेगा, और टाइम कम करूँगा फोर्स बढ़ेगा। लिख देता हूँ, F is equal to change in momentum by time taken, inversely proportional है ना, समय बढ़ेगा तो फोर्स कम, समय कम तो फोर्स ज्यादा, हो रहा है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो वैसे ही अगर आप जब आप बॉल को कैच कर रहे हो ऐसे एकदम स्ट्रेट हाथ करके कैच करोगे तो बहुत तेज फोर्स लगेगा, और वहीं पर उसको आप धीरे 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 समय बढ़ा दोगे कैच करने का, है ना। जब भी कोई बहुत तेजी से ऊपर से बॉल आती है तो कभी भी कोई ऐसे डायरेक्ट कैच नहीं करता, उसको ऐसे आराम से मोशन कराता है। क्यों? क्योंकि समय बढ़ जाएगा, समय बढ़ जाएगा तो फोर्स कम, फोर्स कम तो आपको दर्द कम देगा। बात समझ में आई? कभी ऐसे एकदम सीधे आके बॉल पड़े, भाई साहब एक आध हड्डी फ्रैक्चर हो जाएगी यहाँ की अगर ड्यूस बॉल आके पड़ेगी तो। और उसी समय अगर उसको आप फ्री करोगे मोशन को तो समय बढ़ जाएगा कैच करने का, धीरे धीरे स्पीड कम हुई ना, धीरे धीरे स्पीड कम हुई तो फोर्स क्या लगेगा? कम। बात समझ में आई? वैसे ही अगर जैसे मान लो दो लोग कोई बहुत ऊँची बिल्डिंग से, है ना, एफिल टावर से मान लो गिर रहे हैं नीचे, एक, एक गिरा कंक्रीट में और एक गिरा गद्दे में, एकदम मोटे गद्दे में, तो एक बच जाएगा एक मर जाएगा। तो भैया ग्रेविटी ने नहीं मारा, समझ में आया? ग्रेविटी ने मारा होता तो दोनों के ऊपर ग्रेविटी लग रही थी, दोनों शहीद हो जाने चाहिए थे, बट एक मर गया एक नहीं। तो उसमें क्या अंतर था, जो डायरेक्ट कंक्रीट में गिरा तुरंत उसकी वेलोसिटी जीरो हो गई, एकदम तेजी स्पीड से आया टकराते एकदम जीरो, तो बहुत भयानक फोर्स लगा, क्योंकि समय कम, समय कम तो फोर्स ज्यादा। और वहीं पर जो दूसरा आदमी जो गद्दे के ऊपर गिरा, गद्दे के ऊपर गिर के उसका धीरे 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 फोर्स क्या हुआ, स्पीड क्या हुई, जीरो, तो समय बढ़ गया, समय बढ़ गया तो फोर्स कम, तो उसको कम फोर्स लगा, वो बेचारा बच गया और एक निपट गया, है ना। तो धरती माता नहीं मारती है भैया जो ऊपर से गिरता है, कौन मारता है, rate of change of momentum. बात समझ में आई? ठीक है, आगे एप्लीकेशन हो गए ये सब सारे एक्सप्लेन वो हो गए। देखो जंप अगर आप कर रहे हो फोम में, और ये सब मैंने आपको बता दिया सारा का सारा, फटाफट रिवाइज कर रहे हैं। यूज ऑफ सीट बेल्ट, हाँ सीट बेल्ट भी आप कार में इसीलिए तो लगाते हो कि अगर अचानक से आपकी, आप, आप और आपकी गाड़ी दोनों एकदम बहुत तेज मोशन पे थे, अचानक से मान लो गाड़ी ठुक गई, तो गाड़ी तो रेस्ट पे आ गई। अब आपको रेस्ट में अगर आप नहीं आओगे तो आप जाके टकरा जाओगे सर। बात समझ में? जब भी एक्सीडेंट होते हैं तो उसमें 90% केस में जो ड्राइवर की मौत होती है उसका हेड स्टीयरिंग व्हील से टकराने में होती है। बात समझ में आई? तो अब अगर आप सीट बेल्ट लगाए रखोगे तो क्या होगा, सीट बेल्ट आपको धीरे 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 आगे लेके जाएगा, समय बढ़ गया, समय बढ़ गया तो फोर्स कम, जाके टकराओगे तो उसमें भी, लेकिन आपका फोर्स क्या हो जाएगा, बहुत कम, बचने के चांसेस बढ़ जाएँगे, इसलिए सीट बेल्ट लगाना चाहिए। ठीक है, बात समझ में आ गई। अब न्यूटन के सेकेंड लॉ से अपन ने निकाला था एक रिजल्ट, कब, जब मास क्या रहता है कांस्टेंट, तो अपन ने बोला F equal to change in momentum by time taken. अब मान लो स्पीड चेंज हो रही है, पहले ऑब्जेक्ट की स्पीड थी u, बाद में v, तो पहले मोमेंटम कितना हो गया m इंटू you, पहले मोमेंटम हो गया m इंटू you और बाद में कितना हो गया m इंटू v। तो final momentum minus initial momentum by time, पूरी वैल्यू पुट करें, m कांस्टेंट निकाल लिए तो v minus u by t, v minus u by t क्या होता है एक्सेलरेशन। तो F is equal to M A, जो ये आपका रिजल्ट आया F is equal to M A, क्या ये न्यूटन का सेकेंड लॉ है? क्या ये न्यूटन का सेकेंड लॉ है? ये न्यूटन के सेकेंड लॉ का रिजल्ट है। न्यूटन का सेकेंड लॉ क्या है? F is equal to change in momentum by time taken, ये है न्यूटन का सेकेंड लॉ। बात समझ में आई? हाँ, इसको भी कई बार रफली बोल देते हैं अपन न्यूटन का सेकेंड लॉ, लेकिन ये एक्चुअल में न्यूटन का सेकेंड लॉ नहीं है, न्यूटन के सेकेंड लॉ का रिजल्ट है, और वो भी कब, जब मास चेंज नहीं हो रहा है। बात समझ में आई? पक्का? अब ये इस पूरे चैप्टर में अभी तक का तो पहला डेरिवेशन यही आया है, और क्या है, कुछ भी नहीं है, दो लाइन लिखना है, समझ रहे हो? तो अब अगर आगे आपको what is force explain with and find the relation between force and acceleration, तो ये पूरा करना पड़ेगा, दो नंबर या तीन नंबर का, ठीक है, है ना। और कल कितने बजे टेस्ट बता दिया मैं? ग्यारह बजे सुबह, ग्यारह से एक, है ना।
आगे, ठीक है, याद रखना F equal to M A Newton का सेकंड लॉ नहीं है, वो सेकंड लॉ का रिजल्ट है। और direction of acceleration is the direction of net force. F equal to M है ना, क्या है, F is equal to M A, तो जो नेट फोर्स की डायरेक्शन है वही किसकी डायरेक्शन होगी, एक्सेलरेशन की। Is that clear? Acceleration की डायरेक्शन कौन सी होगी, जो नेट फोर्स की डायरेक्शन होगी। कॉमन सी बात है भैया, कॉमन सेंस है, जिधर साइड नेट फोर्स लगेगा उसी डायरेक्शन में तो ऑब्जेक्ट एक्सेलरेट करेगा। अच्छा, एक सवाल, एक बात और याद रखना, जरूरी नहीं है कि ऑब्जेक्ट का मोशन जिस डायरेक्शन में हो रहा है एक्सेलरेशन भी उसी डायरेक्शन में हो। जैसे अगर मैं किसी चीज को आगे फेंकूं, उधर फेंकूं, ऐसे उधर फेंक रहा हूं, तो आप ऑब्जेक्ट आगे जा रही है लेकिन एक्सेलरेशन कहाँ है उसका, नीचे। फोर्स कहाँ लग रहा है, नीचे लग रहा है ना, धरती माता का फोर्स। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि हमेशा मोशन के लाइन में ही एक्सेलरेशन हो, वो अलग डायरेक्शन में भी हो सकता है। ठीक है, चलो न्यूटन का third law, for every action there is equal and opposite reaction. हर एक एक्शन अगर फोर्स लग रहा है, कोई भी अगर एक फोर्स लग रहा है तो उसका एक रिएक्शन फोर्स भी लग रहा होगा, जिसके बारे में चार बातें मैंने आपको रटाई थी जो याद रखनी बहुत जरूरी है। पहली कि दोनों फोर्स क्या लगते हैं, बराबर और दिशा विपरीत, अपोजिट डायरेक्शन में लगते हैं। अगर मैंने इस दीवार को फोर्स लगाया उधर साइड तो दीवार ने मेरे हाथ को फोर्स लगाया इधर। तीसरा क्या है, अलग अलग बॉडीज में लगते हैं। मैंने दीवार को फोर्स लगाया, दीवार ने मुझे फोर्स लगाया, अलग अलग बॉडीज में। लास्ट बात क्या है, एक साथ लगेंगे। ऐसा नहीं है कि भैया मैंने फोर्स लगा दिया वो थोड़ी देर बाद बदला लेने आ रहा है दीवार, ऐसा नहीं है। सेम जितना देर तक मैंने फोर्स लगाया उतना ही देर तक उसने मेरे हाथ को प्रेस करके रखा, उसके बाद नहीं। बात समझ में आई? चलो अब इसके बाद है conservation of momentum. Conservation of momentum last है ना, बस खत्म करेंगे इसके बाद। कितनी देर का हो गया वीडियो, 16 मिनट का। चलो चलो कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम। तो अपन ने देखा था मोमेंटम क्या होता है, मोमेंटम होता है आपका m into V, m into V। और अपन ने न्यूटन का सेकंड लॉ पढ़ा था, F equal to change in momentum मतलब P F minus P I by T, ये पढ़ा था न्यूटन का सेकंड लॉ। और मोमेंटम होता है m इंटू वी। तो क्या बोला गया कि अगर किसी सिस्टम में नेट फोर्स जीरो है, अगर किसी सिस्टम में,
नेट फोर्स जीरो है।
अगर किसी सिस्टम में
नेट फोर्स जीरो है।
तो जीरो इंटू टी जीरो मतलब P final minus P initial zero, मतलब P final is equal to P initial, और इसी को बोलते हैं conservation of momentum. If net force on a system is zero, if net force on a system is zero, then initial momentum is equal to final momentum, and this is called conservation of momentum. तो अगर कभी भी जैसे ऑब्जेक्ट, कोई दो ऑब्जेक्ट आके टकरा रहे हैं, ये दोनों को अगर आप अपना सिस्टम मानो तो बाहर से फोर्स जीरो हो गया, तो आप इसमें क्या लगा सकते हो, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम। अब इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चंस आज घर जाके कर लेना इसके, है ना। ये दो प्लेयर थे, वो इस स्पीड से आ रहे थे, टकराए, ए, आ, और टकराने के बाद उज-, उलझ गए आपस में, तो बताओ नेट स्पीड क्या होगी, है ना। आ, आटा रखा हुआ था, उसमें एक पत्थर फेंक के मारा, उसकी नेट स्पीड क्या होगी। तो इसमें खाली क्या करना है, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, टोटल पहले का मोमेंटम इक्वल टू टोटल बाद का मोमेंटम, एक इक्वेशन बनेगी, सॉल्व करोगे आंसर आ जाएगा। बात समझ में आई?
चलो इसी के साथ आपका पूरा का पूरा chapter force and laws of motion 18 minute में रिवाइज हो गया है। ये वीडियो मैं आज आपको डाल दूंगा यूट्यूब पर, है ना। अगर आपको अच्छा लगेगा तो प्लीज चैनल को आप सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, और अगर अच्छा लगे तो अपने सा-, सारे दोस्तों के साथ शेयर करना। फिर मिलेंगे आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए Sourabh Sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।